हेलो फ्रेंज मैं बिंदु शिंगारी आपकी स्ट्रॉलेजी निमिलोजी और वास्तु कोच आप सबी का दिल से स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कमजोर चंदर्मा को प्रभावशाली कैसे बना सकते हैं चंदर्मा कैसे हमारे मन को कंट्रोल करते हैं हम कैसे सोचते हैं और अपने जीवन को किस तरह से चलाते हैं यानि life में आने वली problems को आप किस तरह से लेते हैं? क्या आपका focus problem पर होता है या solution पर? ये सब हमें पता चलता है आपी की कुंडी से. आपकी कुंडी में चंद्रमा अगर कमजोर होंगे तो आपका जल्दी से किसी भी situation को देख कर या सुनकर घबरा जाना, anxiety, panic attack आना, छोटी छोटी बात पर stress फील करना, किसी भी बात पर जल्दी से react कर देना, nervous हो जाना, छोटी सी बात को सोच सोच कर बड़ा बना लेना, कमजो हैं, वही कुंडी में चंद्रमा अगर strong position में होते हैं, तो ऐसे लोग problems को easily solve कर लेते हैं, बड़े ही positive attitude के साथ, उनका focus हमेशा solution based होता है, यही नहीं, यह लोग अपने आसपास के लोगों को mental और emotional help देने के लिए भी हमेशा त्यार रहते हैं, तो आपको तो कुछ करने की ज उपाय उनके लिए हैं, जिनका चंद्रमा कमजोर है, तो आपको क्या करना है, आपके साथ उपाय शेर कर रही हूँ, पहला उपाय सोने से पहले आपको 10 मिनट चंदर दर्शन करना शुरू कीजिए, और चंद्रमा के साथ अपना एक connect बनाएए, उन्हें शुकराना देते ह हुए बोलिए, आपको mentally और emotionally strength देने के लिए, clarity of mind देने के लिए, negativity को positivity में change करने के लिए, हर वक्त आपको एक खुशी का एहसास दिलाने के लिए, आपकी inner strength को मजबूत करने के लिए, आपके दिल दिमाग को हर वक्त हलका रखने के लिए, आप चंद्रदेव का दिल से के लिए, केवल इतना भर करने से कुछी समय में आपको अपने अंदर काफी positive changes नजर आने शुरू हो जाएंगे, आपकी life में clarity आने लगेगी, आप problem solver बन जाएंगे, positive mindset के साथ आगे बढ़ना शुरू कर देंगे, बस आप इतना समझ लीजिए कि आपके अंदर बहुत सार capabilities हैं, आप अपनी life में बहुत कुछ और बहुत बढ़ा कर सकते हैं, बस अपने कमजोर मनस्तिती के चलते आप सब नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन आप अब इन उपायों को करिए, इसके साथ दूसरा उपाया आपको क्या करना है, कि अगर आपको लगता है कि आपको career से related अच्छे चावल अरपित कीजिए, इन दोनों उपायों को तीन महीने तक लगातार कर लिजिए, बस इतना करने मात्र से चंदर्मा की क्रिपा आप पर बरसनी शुरू हो जाएगी, तो फ्रेंस ये तो थी मेरी आज की वीडियो, जल्दी आप से मिलती हूं कुछ खास लेकर तब तक के लिए धन्यवाद